अन्य कैंडलों के मुकाबले ये कैंडल दोस्तों 100 परसेंट काम करेगी। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है कि जो इस तरह से कैंडल बनती है ये 10 परसेंट काम करती है अगर आप Market में से यूज करेंगे तो, और ये 30 परसेंट और ये 40 परसेंट और ये 80 परसेंट। लेकिन दोस्तों ये वाला जो कैंडल है ये ये 100 परसेंट काम करता है। जैसे एग्जांपल देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप इन्वर्टेड हैमर को यूज करेंगे चार्ट पे तो ये दोस्तों इतना परसेंट काम करेगा। यहाँ पे देखिए अगर Market ऊपर जाने वाली होगी तो ये इतना परसेंट काम करेगी, और जो हैमर कैंडल होती है वो अगर आप यूज करेंगे तो इतना परसेंट काम करेगी। यहाँ पे देखिए, और बाकी जो ये लास्ट वाली है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इसका जो यहाँ पे टाइम है इसका फुल है, मतलब कि जो ये वाला पैटर्न है ये दोस्तों 100 परसेंट काम करता है जब चार्ट पे ये पैटर्न बनता है। तो इस कैंडल का नाम क्या है? इस कैंडल का नाम है मारूबोजू पैटर्न। दोस्तों मारूबोजू पैटर्न एक ऐसा पैटर्न है जो कि आपको दर्शाता है कि Market को बायर ने कंट्रोल किया है। इस वीडियो में आपको दोस्तों कुछ ऐसे बातें बताऊंगा जो कि शायद आपको बहुत कम लोग बताते हैं मारूबोजू कैंडल के बारे में। दोस्तों यहाँ पे कंडीशन बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जब आप इस पैटर्न को यूज करोगे तो सबसे पहले तो आपको पाँच मिनट का टाइम फ्रेम यूज करना है। दूसरा नियम दोस्तों ये है कि अगर आप इसे यूज करते हो, ठीक है, मान लो आपने यूज किया, आपको अपना टारगेट 80 परसेंट रखना है, क्योंकि दोस्तों इसमें कुछ कंडीशन है। अभी मैं आपको चार्ट पे बताऊंगा चल के कि कितना पॉइंट का आपको टारगेट रखना चाहिए। पहली बार फर्स्ट टारगेट आपका कितना पॉइंट का रहेगा और सेकंड टारगेट आपका कितना पॉइंट रहेगा। जैसे कि आपको दिख रहा है कि Market नीचे गिर रही है, ठीक है, यहाँ से, तो इसके बीच में यहाँ से यहाँ पे बॉटम से टॉप तक इसके बीच में कम से कम 9 या 10 कैंडल होनी चाहिए। अगर इतनी कैंडल है तो ये पैटर्न बहुत अच्छी तरह से काम करेगा। 9-10 कैंडल कम से कम, अगर इससे कम है तो दोस्तों ये कैंडल कभी भी फेल हो सकती है। लेकिन अगर 9-10 कैंडल है तो 100 परसेंट Market यहाँ से तो ऊपर जाएगी जाएगी। लेकिन कैसे होगा, क्या होगा, एंट्री कैसे लेनी है, एग्जिट कैसे करना है, अभी मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहली कंडीशन ये है कि Market डाउन ट्रेंड में होगी, Market नीचे गिर रही होगी, ठीक है, कि यहाँ से लेके टॉप से बॉटम तक कितना 9-10 कैंडल होनी चाहिए। उसके बाद आप देखेंगे कि जहाँ पे बॉटम है वहाँ पे ये पैटर्न बन सकता है। तो जब दोस्तों ये पैटर्न बनेगा तो आपको कुछ ऐसे दिखाई देगा। सबसे पहले तो आपको कुछ पैटर्न ऐसा दिखाई देगा कि यहाँ पे इस पैटर्न में कोई भी शैडो नहीं होगा, कोई भी शैडो, जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, इस तरह से कोई भी शैडो नहीं रहेगा मारूबोजू पैटर्न में, चाहे बुलिश हो चाहे बेरिश हो। लेकिन कभी-कभी आपको ये पैटर्न ऐसा भी बनता हुआ दिख सकता है, जैसे कि इस तरह से यहाँ पे ऊपर या तो इसके नीचे थोड़ा सा, यहाँ पे इसके थोड़ा सा शैडो निकला होगा। तो दोस्तों ये भी मारूबोजू माना जाता है, ठीक है। इस वाले कैंडल में कोई भी बीक नहीं है और इस वाले कैंडल में आपको दिख रहा है कि ये जो यहाँ पे ग्रीन वाली कैंडल है इसके ऊपर बॉडी के ऊपर छोटी सी बीक निकली हुई है, और जो ये रेड वाली है दोस्तों इस कैंडल के बॉडी के नीचे यहाँ पे आपको छोटी सी बीक दिखाई दे रही है। जो रेड कैंडल होती है दोस्तों यहाँ से ओपन होती है, ठीक है, यहाँ से ओपन हुई और यहाँ पे जाके ये हुई क्लोज नीचे।
तो यहाँ पे ये नीचे क्लोज होने से पहले यहाँ तक इसने लो मारा है, लो, तो आपका ये लोअर पॉइंट हो गया और बाकी ये आपका क्लोजिंग पॉइंट हो गया और ये ओपनिंग प्राइस हो गया, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दोस्तों जब ये रेड बनेगी तो ये आपको दिखाई देगी कहाँ पे, टॉप पे। ये वाला पैटर्न आपको टॉप पे बनता हुआ दे सकता है। जब ये टॉप पे बनेगा तो वहाँ से Market नीचे गिरेगी। लेकिन अगर यही पैटर्न आपको बॉटम पे दिखता है, जैसे Market नीचे गिर रही है और यहाँ पे आपको ये पैटर्न बनता हुआ दिखा, इतनी बड़ी सी कैंडल, और इसके बॉडी में थोड़ा सा शैडो हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, अगर रहेगा भी तो छोटा सा बीक रहेगा, वरना नहीं। तो दोस्तों आपको ध्यान ही रखना है कि यहाँ टॉप से लेके यहाँ से 9-10 कैंडल रहेगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ध्यान ही रखना है कि जब भी आप एंट्री लेंगे तो कैसे लेंगे। अभी मैं आपको चार्ट पे बता रहा हूँ कि आपको चार्ट पे एंट्री कैसे लेनी है। एक बात यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि इसका एंट्री पॉइंट क्या है, इसका एंट्री कहाँ लेना है, स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है और टारगेट कितना रखना है, मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन इससे पहले दोस्तों आप ये समझो कि आप जब भी ट्रेडिंग करो तो जो आपका लॉस है, लॉस आपको छोटा रखना है। दोस्तों आपने देखा होगा कि जब आप ट्रेडिंग करते हो, जब आपका लॉस हो रहा होता है तो आप लोग लॉस को काटते नहीं हो, सोचते हो कि Market अभी यहाँ से रिवर्स होगी फिर हमारा रिकवर हो जाएगा। लेकिन जब आपका प्रॉफिट होता है तो आप थोड़ा सा प्रॉफिट लेके भाग जाते हो, यही सबसे बड़ी गलती है। जब आपका प्रॉफिट हो रहा हो तो आपको Market में वेट करना है, बैठना है, लेकिन जब आपका लॉस हो रहा है तो आपको वहाँ से तुरंत निकल जाना है। आपने कभी-कभी ऐसा भी देखा होगा कि जैसे आपने यहाँ पे एंट्री लिया और आपने अपना एसएल यहाँ पे रखा, तो क्या होता है कि Market आती है, आपके एसएल को हिट कर देती है, उसके बाद दोबारा Market ऊपर चली जाती है। इस तरह की जो सिचुएशन है दोस्तों ये Market में कभी-कभी होता है। अगर आप 10 बार ट्रेड लेंगे तो इसमें से आपको कभी-कभी एकाध दो बार, एक दो बार आपको ऐसी सिचुएशन दी सकती है। लेकिन दोस्तों Market में हमेशा यही होता है कि जब Market में आपका एसएल हिट होता है तो Market गिरती ही जाती है, गिरती ही जाती है। अगर आप बैठ के लगते रहेंगे, आप देखते रहेंगे कि अभी Market आएगी, यहाँ से रिवर्स होगी और हमारा यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा, तो दोस्तों ऐसा नहीं होगा। अगर आपका ऐसा हिट होता है तो Market से निकल जाओ, और जब भी आपका प्रॉफिट हो रहा है तो आप टिको, जब तक प्रॉफिट हो रहा है आप टिके रहो। जैसे मान लो कि आपका टारगेट है 500 का, तो जैसे आपका 500 प्रॉफिट हो जाए आपको अपना स्टॉप लॉस उठा के लाके 500 पे रख देना है। अगर Market इससे ऊपर गई तो आपका प्रॉफिट तो और होगा, लेकिन अगर Market इससे नीचे आई तो आपका 500 का प्रॉफिट आपका टारगेट मिल जाएगा। जो मारूबोजो का दोस्तों लो है, थोड़ा सा आपको 5 पॉइंट नीचे आपको अपना एसएल यहाँ पे रखना है, ठीक है, यहाँ पे। और जो एंट्री पॉइंट है वो मारूबोजो के हाई पे है। जैसे मारूबोजो का हाई ब्रेक होता है आपको एंट्री ले लेना है तुरंत। लेकिन, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि एंट्री लेने से पहले, स्टॉप लॉस रखने से पहले आपको देखना है कि Market टॉप से, जहाँ से टॉप से Market गिर रही है, इसके यहाँ पे बॉटम तक इसके बीच में कितनी कैंडलें हैं, कम से कम 9-10 कैंडल होनी चाहिए। इससे कम रहेगी तो दोस्तों आपका लॉस हो सकता है, आपको Market धोखा दे सकती है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा है तो और भी अच्छा है, लेकिन कम से कम आपको ध्यान रखना है कि ये 9-10 कैंडल होनी चाहिए। और जब आप अपना टारगेट रख रहे हो तो आपका पहला टारगेट होना चाहिए कम से कम 80 पॉइंट। अगर आपको 80 पॉइंट मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको 60 पॉइंट 50 पॉइंट का आपको टारगेट पहला रखना है, फर्स्ट वाला टारगेट। जैसे आपका फर्स्ट टारगेट पूरा होता है 50 पॉइंट का, समझ लो कि आपका यहाँ पे 50 पॉइंट का टारगेट है, ठीक है। आपने 50 पॉइंट का टारगेट रखा है यहाँ तक, ठीक है। जैसे आपका 50 पॉइंट का टारगेट पूरा होता है, थोड़ा सा Market और ऊपर जाती है, आपको अपना एसएल यहाँ से उठा के लाके यहाँ पे 50 वाले पॉइंट पे रख देना है। उसके बाद आपका अगला टारगेट कम से कम 150 पॉइंट का होना चाहिए, क्योंकि आपका फर्स्ट टारगेट पूरा हो चुका है। अब आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे ट्रेल करते करते पैसे बना रहे हो। तो आप जब अपना एसएल यहाँ पे अपने टारगेट तक, फर्स्ट टारगेट तक रख दोगे तो आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर Market ऊपर जाती है, जितना भी ऊपर जाए आपको जाने देना है, आपको प्रॉफिट देखना है। जैसे आपको दिखता है कि Market अपने टारगेट तक पहुंच गई है, यानी कि जहां पे रेजिस्टेंस है, जहां से Market रिवर्स हो सकती है, तो वहां पर आपको एग्जिट कर देना है। लेकिन अगर यहाँ से Market दोस्तों नीचे गिरी तो आपका जो यहाँ पे एसएल रखा हुआ है, आपका कम से कम फर्स्ट टारगेट तो पूरा हो जाएगा। मतलब दोस्तों आपको ऐसे ट्रेडिंग करनी है। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि आपको एक बात ध्यान रखनी है, जब भी आप दोस्तों एंट्री लो तो आपको टारगेट में यही ध्यान रखना है कि जब भी आपका प्रॉफिट हो रहा है, आपको प्रॉफिट में बैठना है। प्रॉफिट अगर हो रहा है तो आपको टिके रहना है थोड़ा देर तक, लेकिन अगर आपका लॉस हो रहा है तो आप निकल जाओ वहां से। अगर आप लॉस लेके बैठोगे, देखते देखते आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। अगर आप ये सब ध्यान नहीं रखते हो तो आपका बड़ा लॉस हो सकता है। जैसे दोस्तों यहाँ पे ये मारूबोजू पैटर्न है, ठीक है, ये वाला, तो आपका एसएल ये हो गया, ठीक है, इसका लो। जैसे यहाँ पे ये पैटर्न बना हुआ है तो यहाँ पे दिख रहा है कि अब तक Market तो सेलर की कंट्रोल में थी, लेकिन जब ये पैटर्न बना यहाँ पे तो पूरी पूरी कैंडल को बायर ने कंट्रोल कर लिया है। तो जब Market बायर के कंट्रोल में है तो ऑब्वियसली Market ऊपर जा सकती है ना, यानी कि यहाँ पे 99% चांस है। लेकिन चांस कैसे है, जो जो मैंने आपको बताया है कि इसके यहाँ से टॉप से लेके बॉटम तक कम से कम 9-10 कैंडल होनी चाहिए, ठीक है। आपको ये सब बातें ध्यान रखनी है। टारगेट कैसे रखना है मैंने आपको बता दिया है। आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दो और शेयर करो, कमेंट करो, ठीक है। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।